हेलो दोस्तों, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। चलिए आज का वीडियो आपको दिखाते हैं कि farata fan का किस तरह shaft और किस तरह Bush चेंज किया जाता है। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए shaft में दाग आ गया है, तो ये देखिए, तो इसके पहले shaft इसको चेंज करेंगे और प्लस इसका दो ठो Bush है, ये भी हमको चेंज करना है। तो चलिए किस तरह चेंज करते हैं ये भी आपको दिखाएंगे और आराम से सीख सकते हैं, घर में भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए हम प्लास से पकड़ के एक काटी लिए हैं और काटी के सहायता से इसको जो रिपीट मारा हुआ है छः टो, ये रिपीट तो हमको खोलना है। तो देखिए काटी के सहायता से हम रिपीट तो खोल ले रहे हैं, ये देखिए, और इसमें देखिए रिपीट खुल गया है, ये आपको दिखा भी दिए हैं। नीचे हम कोई भी नट ऐसा कुछ रखे हैं, उसके बाद रिपीट काटी को मारते हैं, वो रिपीट तो नीचे चल जाता है। एक बार ही मारना है तो आराम से खुल जाएगा। तो देखिए हम किस तरह कर रहे हैं, आप इस तरह कीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा और आराम से farata fan का Bush और shaft चेंज कर सकते हैं बिना कोई मिस्त्री के सहायता से। तो चलिए सिर्फ एक तो बाकी है रिपीट, तो इसको भी हम खोल ले रहे हैं। चलिए ये आपका रिपीट निकल चुका है। तो सबसे पहले ये जो रुई देख रहे हैं इसको बढ़िया से हम मोबिल से पूरा भिजा देंगे दोनों साइड, क्या कि ये मोबिल से भिजाने से बेटर होगा। आज देखिए न्यू Bush तो हम लगा दिए हैं और फिर से हम इसको नट बोल्ट सिस्टम कर देंगे। तो ये देखिए छोटा छोटा मेरा पास नट बोल्ट है, तो इसको बढ़िया से हम नट बोल्ट लगा दे रहे हैं और इसको बढ़िया से हम टाइट कर देंगे नट बोल्ट को। छः टो है, छः टो में ही नट बोल्ट लगा के पूरा टाइट कर देंगे बढ़िया से। ये देखिए नीचे प्लास से पकड़ के पेचकस की सहायता से बढ़िया से इसको फुल टाइट कर देंगे, एक जरा भी लूज ना होना चाहिए। चलिए इसी तरह करके दूसरा भी इसी तरह करना है। तो ये देखिए पूरा कंप्लीट हो गया। तो दूसरा भी इसी तरह करना है। ये देखिए पूरा कंप्लीट। तो चलिए हम आपको दूसरा भी उसी तरह करना है, रिपीट तो खोलना है, फिर जाके ये आपका आराम से हो जाएगा। तो चलिए इसका shaft भी हम चेंज कर दे रहे हैं। तो ये देखिए पाइप के सहायता से हम इसको shaft निकाल दे रहे हैं। तो ये देखिए shaft निकल चुका है। अब इसका नया shaft हम लगाएंगे। तो ये shaft हम रखते हैं और दूसरा नया shaft लेकर आते हैं हम। तो ये देखिए न्यू shaft है, तो इसको न्यू shaft हम डाल दे रहे हैं।
और ऊपर से हम डालेंगे, क्या कि नीचे आपका जितना इसका ऊपर का गैपिंग कम रहेगा उतना बढ़िया होगा। तो चलिए फिर पाइप से इसको सिर्फ ठोक देना और जब ठोकने से पहले नीचे कपड़ा रख देना, क्या कि shaft में हल्का से भी दाग ना होना चाहिए, नहीं तो Bush ढुकेगा ही नहीं, अंदर जाएगा ही नहीं। तो इसलिए नीचे हम कपड़ा रख के हम इसको नया shaft हम लगा रहे हैं। तो चलिए ये shaft लग चुका है। तो अब चलिए इसका थोड़ा ज़्यादा ठोका गया है तो इसीलिए हल्का सा मार दे रहे हैं। तो ये अब चलिए ये हो गया, लग चुका है। अब चलिए इसका हम वाशर भी फिटिंग कर दिए हैं, हम इसमें वाशर भी डाल दिए हैं। अब चलिए इसको हम फिटिंग करते हैं, कॉइल के साथ में इसको पूरा कंप्लीट फिट करते हैं। तो ये देखिए दोनों का हम चेंज कर चुके हैं बूस्ट। तो अब चलिए फिटिंग करके इसका देखते हैं हम आवाज़ किस तरह कर रहा है, वो भी आपको टेस्ट कराएंगे हम। चलिए जिस तरह फिटिंग किया हुआ था उसी तरह हम फिटिंग करेंगे। और काफ़ी इजी प्रोसेस है, आप भी ये घर में कर सकते हैं। अगर ये वीडियो देखिएगा तो आराम से कर सकते हैं, कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं है। अगर कोई बाई चांस ऐसा दिक्कत होगा तो कमेंट करके बता सकते हैं, कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम होगा तो हमको कमेंट करके बताइएगा, आपको ये जवाब आपको हम देंगे। तो चलिए हम चार टो स्टेक है उसको बढ़िया से हम टाइट कर दिए हैं, तो थोड़ा सा हथौड़े से ठोक लिए हैं। तो ये देखिए फ्री भी हो गया है। अब चलिए इसमें लाइन दे के चेक कर ले रहे हैं हम। तो इसका सबसे पहले कैपेसिटर लगा दे रहे हैं और इसका जो वो कनेक्शन है चार ठो तार का, उसको कनेक्शन हम कर दे रहे हैं। तो चलिए अब इसका ये कनेक्शन हो चुका है। इसका अर्थिंग का नट हम लगा दे रहे हैं और फिर इसके बाद बढ़िया से फिटिंग कर दे रहे हैं। तो ये देखिए पूरा फिटिंग कर दे रहे हैं। उसके बाद फिर चेक करेंगे इसका आवाज़ कर रहा है कि नहीं, और प्लस इसका हवा का स्पीड भी देखेंगे। और मेरा एक और चैनल है Titu Bittu blog seven seven four है, उसमें भी आप जाके विजिट कर सकते हैं। बढ़िया चैनल है, आप भी उसमें जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए फिटिंग हो चुका है। अब इसमें लाइन दे के चेक करते हैं तो इसमें आवाज़ कर रहा है कि नहीं, और इसका स्पीड भी देखेंगे और आपका स्पीड का आवाज़ भी आपको सुनाई देगा।
तो देखिए कितना बढ़िया आवाज़ आवाज़ मतलब फैन का आवाज़ आ रहा है, लेकिन ये Bush और shaft का आवाज़ नहीं आ रहा, एकदम क्लियर चल रहा है, एकदम एक जरा भी आवाज़ नहीं कर रहा है। तो चलिए वीडियो आपको बढ़िया लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जय हिंद एंड वंदे मातरम।